हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक आवा यूटूब चैनल एक के अमेजिंग फैक्ट दोस्तों मैं अलतमस्कान लाएँ आपके लिए एक और नए वीडियो इससे पहले हम वीडियो को देखें हमाई यूटूब चैनल को करदे सब्सक्राइब और प्रैस करदे बैल आइकन को ताक फैक नमबर वन यह एक डाइस यानि पासा जो कि आप लूडो खेलते हों तो आपको पता होगा डाइस क्या होता है एक डाइस पासा के विरोध दिशावों में बने नमबरों का जोड हमेशा शाहत होता है जिहां फ्रेंट्स आप किसी भी एंगल से उन नमबर को प्लस कर ल होगा फेंट्स यह तरिकां अपने दोस्तों पर जरूर आजनाव मुझे कमेंट में बतां उन्होंने क्या-क्या आंसर थिये इसी वज़े कि संडे को सबसे ज़्यादा कार एक्सिरेंट होते है फैक नमबर त्री दुनिया की खानों से 200 गुना ज्यादा सोना तो समुंदर के धर्दी का 85% सोना समुंदरों में है जी हाँ फ्रेंट सोने की खान से 200 गुना ज्यादा ज्यादा बार जो सोना है वो हमाई समुंदर में दुका हुआ है तो फ्रेंट्स आप सो सकते हैं इंडिया के अंदर कितना सोना है और पूरे वाल्ड में कितना सोना है एक लौता देश है जिसका जंड़क केवल यूद जा सकित अलग अलग तरह से फैलाया जाता है इसका एक भाग नीला है तो दूसरा भाग लाल है नीला भाग शांती के समय में फैराया जाता है जब कि लाल यूद के समय जी हां फ्रेंग पीली फिर्स नाम का एक एक जो कंट्री है उसमें two colors के flag है जो कि जब नीला होता है तब जब वहाँपर शांती होते तो नीला फ्लाग लराया आता है और जब वहाँपर यूँद का थाइम होता है तो red color का font फेराया जाता है पैट नमबर फाइब अंदों की भाषा ब्रेल लीप की खोज करने वाले लुई ब्रेल ने उसी सुए से भाषा की खोज की थी जिस सुए से तीन वर्ष की आयू में आखों में लगने के कारण उनकी नेतर जयती गई थी जिस सुए तो आप जानते होंगे सुए से बहुत ही साइज में बड़ा होता है उसको हम बोलते हैं सुए लीपी ब्रेल ने जो तीन साल की उमर में उनकी आख में सुए लग गया था जिसकी वज़ेसे उनकी आखों के रोशनी चली गए थी उन्होंने लीपी की भाषा का अविश्कार किया था फैक नमबर शिक्स फ्रेंट साब जो उनके बहुत ही हैरान हो जाएंगे लुई ब्रेल जिनके बाद में अभी मैंने बताया तो जिनोंने अंदों की भाषा की खोच की थी लुई ब्रेल जी की मित्यों सन 1852 में हुई थी और उन्हें उनके जन्म इस्थान कोहार में ही दफनाया गया था उनकी 102 वर्षी के मौके पर उनके शरीर को उनकी कबर से निकाला और पूरी सतीकार के साथ 1952 में पैरिस में दफना दिया गया था जियां पर उनकी वर्षी थी उसके दिन पर उनको उनकी कबर से निकाला गया था और बहुत ही मान समान से उनको तयार करके 1952 में पैरिस में दफना दिया गया था फ्रेंट्स में बताता हूँ अगास्त में सबसे ज़्यादा बच्चे जनम लेते हैं क्योंकि ये बहुत ही अच्छा पीरेड होता है फ्रेंट्स वारा नसी को दुनिया का सबसे एतिहासिंग नगर कहा जाता है जहां पर मनुष्यों का निवास लगातार रहा हो जहां फ्रेंट्स वारा नसी में आपने के सुना योगा मनुष्यों का निवास लगातार आना जाना लगा रहा था इसी वज़े से उसको दुनिया में सबसे एतिहासिंग नगर माना जाता है फ्रैक नमब नाइन फ्रेंट जो बारिश होती है मौनसून के आपने माइंड लगाया है ये कहां से आते हैं नहीं न मैं बताता हूँ हावा में मौझूद 90% जल वर्षा महासागर से आता है जिया फ्रेंट जो महासागर होते हैं उनके उपर जब हीट परती है सन की जो किरने उनके उपर परती है जो उसकी भाप उड़के जाती है वही मौनसून का मौझूद जल वर्षा बनता है फ्रेक्ट नमबर 10 ज्यादा कर पक्षी बैगनी रंग को नहीं देख पाते हैं इसी कारेंट सिकारी बैगनी रंग के कपड़े पहन कर शिकार करते हैं जिया फ्रेंट जो पक्षी होते हैं उनको बैगनी कलर नहीं दिखता है इसी वज़े से उसी बात का फाइदा उठाते ह प्रेग निक अलगे कपड़े पेंगे पक्षियों का सिकार करते हैं तो फ्रेंड्स ये आपको मारत अच्छे लगा हमाई चैनल को सब्सक्राइब करते प्रेंग को मिलते अगली वीडियो में जब तक लिए टाटा बाब आए